हेलो गाइस, आज हम Html, CSS और JavaScript का यूज करके एक ट्रैफिक सिग्नल लाइट का पूरा एग्जाम्पल बनाने वाले हैं, जिसमें आपके सामने तीन लाइट्स होंगी, एक रेड, येलो और ग्रीन। एक एक करके लाइट्स आपके सामने आएंगी। सबसे पहले रेड लाइट आएगी, तीन सेकंड का काउंटर होगा या तीन सेकंड का टाइमर होगा। वो टाइमर कंप्लीट होने के बाद आपकी लाइट रेड से कहां पे चली जाएगी, येलो पे चली जाएगी। बस ये ध्यान रखिएगा, जब भी कोई एक लाइट जलती है तो दो लाइट्स ब्लैक होगी। अगर रेड आपकी जल रही है तो येलो और ग्रीन वाले ब्लैक्स हो जाएंगे। अगर आपका येलो आपके सामने दिख रहा है तो रेड और ग्रीन वाले ब्लैक हो जाएंगे, और अगर आपके सामने ग्रीन आपको दिख रहा है तो रेड और येलो ब्लैक हो जाएंगे। ये अपने को पूरा प्रोग्राम बनाना है। इस पूरे प्रोग्राम के अंदर Html, CSS का यूज केवल डिजाइन के लिए होगा और जो लॉजिक्स लगाने का काम होगा वो हम JavaScript के थ्रू इसके अंदर क्या करने वाले हैं, इंप्लीमेंट करने वाले हैं। तो तीनों के कॉम्बिनेशन को मिला के Html, CSS और JavaScript तीनों को कॉम्बिनेशन को जोड़ते हुए आप ये एक छोटा सा एग्जाम्पल बना सकते हैं, जिससे आपको ये लॉजिक क्लियर हो जाए कि ट्रैफिक सिग्नल लाइट के लॉजिक में हम टाइमर को कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, सारे प्रोसेस को कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, ये सारी चीजें आपके सामने क्लियर हो जाए। और देखिए एग्जाम्पल के लिए मैंने आपकी स्क्रीन पे खोल के भी रखा है। ये देखिए इस टाइप का अपने को डिजाइन और इस टाइप का कॉन्सेप्ट अपने को लगाना है। अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे सबसे पहले क्या हुई, रेड लाइट आई। रेड लाइट कंप्लीट होने के बाद येलो आ गया, येलो कंप्लीट होने के बाद ग्रीन आ गया। और तीन सेकंड का इसके अंदर टाइमर दिया गया है कि तीन तीन सेकंड के गैप के बाद आपका कलर क्या होगा, चेंज हो जाएगा। तो ये पूरा प्रोग्राम हम क्या करते हैं, बनाते हैं। बैकग्राउंड में वो इमेज मैंने ले रखी है जिससे डिजाइन थोड़ा सा आपको क्लीन और साफ सुथरा नजर आए, जिससे आप इसको बना पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए प्रैक्टिकली इसको बनाना। देखिए मैंने एक फाइल बना रखी है टी डॉट Html करके, और इसको मैंने क्या किया, सब लाइन में ओपन कर दिया। आप चाहें तो इसको वी एस कोड में भी बना सकते हैं, आप किसी भी एडिटर में बना सकते हैं। मैं यहाँ पे H T M L tag start करता हूँ, क्लोज करता हूँ। सबसे पहला काम है कि वो जो बड़ी इमेज है ना उसको बैकग्राउंड में लगा देते हैं। तो बैकग्राउंड में लगाने के लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, स्टाइल का यूज करता हूँ। और स्टाइल का यूज करके सबसे पहले स्टार लगा के मार्जिन जीरो और पैडिंग जीरो, यूनिवर्सल सेलेक्टर है जो सबको टारगेट करके मार्जिन और पैडिंग क्या कर देगा, जीरो कर देगा। तो पहला काम कंप्लीट। फिर उसके बाद बैकग्राउंड में हम क्या करेंगे, बॉडी के बैकग्राउंड में हम उस इमेज को लगाएंगे। बैकग्राउंड में यूआरएल और वन डॉट जेपीजी करके यहाँ पे इमेज मैंने अपने फोल्डर में रख रखी है, वो इमेज यहाँ पे क्या हो जाएगी, लग जाएगी। ओपन इन ब्राउजर करते हैं, इमेज लग गई। इमेज बहुत बड़ी है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे बैकग्राउंड साइज कवर प्रॉपर्टी को यूज कर लेना है, जिससे इमेज आपके सामने क्या हो जाए, कवर हो जाए। और देखिए ये कवर हो गई। कवर होने के बाद मुझे यहाँ पे अपना डिजाइन बनाना है। देखिए ये तो चलो पिक्चर में लाइट्स है ही, मगर हमें क्या करना है, अपना डिजाइन वहां पे लेके आना है। तो मैं एक काम कर रहा हूं, यहाँ पे एक मेन नाम की डिव बनाता हूं। मेन नाम की डिव के अंदर एक प्रॉपर्टी यूज करता हूं, डिस्प्ले टेबल। डिस्प्ले टेबल का काम होता है कंटेंट के अकॉर्डिंग क्या करना, विड्थ को देना, ठीक है। और मेन को मैं कहां पे कॉल कर देता हूं, यहाँ पे कॉल कर देता हूं। यह मैंने एक डिव लिया क्लास मेन, मेन लेके मैंने यहाँ पे कॉल कर दिया। चलिए ये कॉल हो गया। अब इसके अंदर हम तीन डिव बनाएंगे लाइट्स नाम से। तो मैंने यहाँ पे क्लास बना दी लाइट, LIGHT करके मैंने आ, क्लास का नाम दे दिया। तीनों क्लास को मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, कॉल कर दिया, क्योंकि तीन बॉक्सेस से ही हैं। अभी तीनों को आपको क्या करना है, ब्लैक रखना है। जो भी लॉजिक लगाने वाला काम होगा वो हम JavaScript से क्या करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे। तो मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, लाइट में जाता हूँ और लाइट में जाके विड्थ देता हूं यहाँ पे लगभग लगभग मैंने यहाँ पे विड्थ दी है 80 पिक्सल, या चलिए मैं 50 पिक्सल देता हूं और हाइट भी कितना कर देता हूं 50 पिक्सल। बैकग्राउंड क्या कर देता हूं, व्हाइट कर देता हूं एक बार। बैकग्राउंड कलर मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, व्हाइट कर दिया, तो बैकग्राउंड आपके सामने क्या होगा, व्हाइट दिख जाएगा एक बार। चलिए मैं यहाँ पे गया और यहाँ पे जाके मैंने बैकग्राउंड को क्या किया, व्हाइट कर दिया, तो व्हाइट बैकग्राउंड आपके सामने क्या हो गया, नजर आ गया। राइट क्लिक करके ओपन इन ब्राउजर करते हैं। अभी देखते हैं, देखिए ये डिजाइन कहाँ पे आया। एक बार मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ पे बॉर्डर दे देता हूँ। बॉर्डर से अपने को ये पता चल जाएगा कि हमारा जो डिजाइन है वो कहाँ पे आया। थ्री पिक्सल सॉलिड और रेड करके मैं यहाँ पे बॉर्डर दे रहा हूँ और रिफ्रेश कर रहा हूँ। देखिए डिजाइन मेरा यहाँ पे आया, आप नोटिस करिए यहाँ डिजाइन मेरे सामने आया हुआ है। तो मार्जिन ऑटो देके जो ये है डिस्प्ले टेबल क्या करता है, कंटेंट के अकॉर्डिंग विड्थ लेता है। मार्जिन ऑटो देके इसको सेंटर कर देता हूँ, ये सेंटर होके यहाँ पे आ गया। ठीक है, इसको यहाँ पे लेके आना, ये डिव इसके ऊपर आनी चाहिए थोड़ा सा, और मैं क्या कर रहा हूँ इसको बढ़ा रहा हूँ, आप देखिएगा मैं इसको 60 पिक्सल दे रहा हूँ और थोड़े से लाइट्स के बीच में मार्जिन भी दे रहा हूँ। मैं मार्जिन दे रहा हूँ इनके बीच में 10 पिक्सल, ठीक है, और 10 पिक्सल का मार्जिन आ जाएगा। बैकग्राउंड इसका ब्लैक करना था, व्हाइट नहीं करना था, मैं इसको ब्लैक कर रहा हूं कि ब्लैक बैकग्राउंड यहाँ पे क्या होगा मेरे सामने दिखेगा। और बॉर्डर रेडियस 50% करके इसको सर्कल कर रहा हूं, तो बॉर्डर रेडियस 50% करेंगे तो वो पूरा क्या होगा, एक सर्कल फॉर्मेट में आपको दिखने लग जाएगा। जो रेड वाला बॉक्स है वो आपको एक सर्कल फॉर्मेट में क्या होगा, दिखने लग जाएगा। ये आ गया देखिए। अब इसको खिसका के यहाँ लाना है तो थोड़ा सा हम क्या करते हैं, पोजीशन का यूज कर लेते हैं। चलिए मैं ये जो मेन डिव है जो सेंटर में आई है, इसको हम पोजीशन क्या करेंगे, रिलेटिव देके इसको लेफ्ट से थोड़ा सा खिसका देंगे। लेफ्ट से 100 पिक्सल खिसका दिया, देखते हैं कहां पे आती है। देखिए ठीक है, 100 पिक्सल में नहीं आई है, मैं यहाँ पे 150 पिक्सल कर देता हूं और यहाँ पे ले आता हूं एक बार। अभी भी नहीं आई है तो मैं यहाँ पे 200 पिक्सल देके इसको लेके आ जाता हूं इस एरिया पे, और ये आ गया देखिए। और एक काम और करता हूं, ये जो पेरेंट है इसका बैकग्राउंड क्या कर देता हूं, व्हाइट कर देता हूं। चलिए ये व्हाइट कर दिया मैंने पेरेंट का बैकग्राउंड, तो ये व्हाइट बैकग्राउंड में आपके सामने आ जाएगी। थोड़ा सा आप इसको कम कर दीजिए, मैं 190 करता हूं, हल्का सा ये इधर की साइड आ जाएगा, या थोड़ी विड्थ को हम क्या करते हैं बढ़ा देते हैं। चलिए इसको मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, 70 कर देता हूँ एक बार, जिससे ये क्या होगा 70 के लॉजिक में क्या होगा दिखने लग जाएगा। ये आ गया, हल्का सा फिर और खिसका दीजिए आप, यहाँ पे 200 कर दीजिए, जिससे ये पूरा का पूरा उसके ऊपर रहेगा। देखिए हल्का सा पार्ट मुझे दिख रहा है, वो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको ऊपर से थोड़ा नीचे ले आइए, तो जब आपने पोजीशन रिलेटिव देके 200 लेफ्ट से खिसकाया तो मैं टॉप से भी क्या करता हूँ 50 पिक्सल खिसका के नीचे की साइड कर देता हूँ यहाँ पे। ये देखिए, ये मैं पूरा का पूरा उस लाइट के ऊपर अपने डिजाइन को लेके आ गया हूं। पहला कॉन्सेप्ट यही था कि आप लाइट के ऊपर अपने डिजाइन को कैसे लेके आएंगे, ये कॉन्सेप्ट हमने क्या किया, इंप्लीमेंट कर लिया। हल्का सा यहाँ पे दिख रहा है तो आप थोड़ा और विड्थ इसको क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा और दिख रहा है तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा के ये थोड़ा बड़ा कर देता हूं। बड़ा करने पे क्या होगा, अब बॉक्स पूरा का पूरा उस लाइट के ऊपर अपना आ जाएगा।
बस ये एरिया। और थोड़ा मैं इसके अंदर बॉर्डर रेडियस भी दे देता हूं कि मेरा बॉर्डर रेडियस इसके अंदर 10 पिक्सल होगा, तो 10 पिक्सल रेडियस देने से ये चारों तरफ से रेडियस हो जाएगा। अब अपने को लॉजिक वाला काम करना है। तो अभी तक जो भी काम चल रहा था वो चल रहा था डिजाइनिंग का काम, कि मैंने एक बैकग्राउंड लिया, एक मेन डिव ली, उसके तीन बॉक्सेस बनाए, तीनों को ब्लैक किया, मेन डिव को मार्जिन ऑटो देके सेंटर कर दिया और थोड़ा सा पोजीशन रिलेटिव देके लेफ्ट से इधर की साइड क्या कर दिया, खिसका दिया। अब एक्चुअल में अपना काम क्या है, देखिए पहले मैं क्या करता हूं, कलर चेंज करने वाला प्रोसेस बनाता हूं। कलर चेंज करने वाला प्रोसेस मतलब पहले हम कलर चेंज करेंगे, फिर हम टाइमर के लॉजिक को लगाएंगे। तो कलर चेंज करने का प्रोसेस क्या, आप देखिए यहां पे दो चीजों को ध्यान रखिएगा। यहां पे सबसे पहले इसको रेड करना है, बाकी दोनों ब्लैक होने चाहिए। फिर तीन सेकंड बाद क्लियर है कि तीन सेकंड बाद ये यहां पे क्या कर दे, येलो कर दे, बाकी दोनों ब्लैक हो जाए। फिर तीन सेकंड बाद यहां पे ग्रीन कर दे, बाकी दोनों क्या हो जाए, ब्लैक हो जाए। इस कॉन्सेप्ट को बनाने के लिए हमने क्या किया है, क्लास दी है। देखिए ध्यान से, इसको एक क्लास दी है। अब JavaScript का लॉजिक लगाना है। JavaScript का लॉजिक कैसे लगाना है, देखिए मैं यहां पे क्या करता हूं, स्क्रिप्ट टैग ले लेता हूं। चलिए स्क्रिप्ट टैग ले लिया मैंने, ठीक है। स्क्रिप्ट टैग के अंदर क्लियर है कि इस लाइट्स पे ही काम करना है, और लाइट्स पे कितने कलर का काम करना है, तीन कलर का। तो आप एक एरे बना लीजिए, वेर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक एरे एरे बना देता हूँ। वेर ले लीजिए या लेट ले लीजिए, आपके ऊपर डिपेंड करता है, मैं वेर से ही ले लेता हूँ। सी एरे का मतलब होगा कलर एरे करके मैंने एक एरे बनाया और स्क्वायर ब्रैकेट में तीन कलर ले लिए मैंने, रेड ले लिया यहाँ पे, फिर मैंने यहाँ पे क्या ले लिया, येलो ले लिया। जिस सीक्वेंस में आपने लिया उस सीक्वेंस में आपका डेटा भी आएगा, ग्रीन ले लिया। ये तीन कलर हमने इसके अंदर क्या कर दिया, ले लिए। यहाँ पे JavaScript की नॉलेज होनी चाहिए, आपको बैकग्राउंड कैसे चेंज करना आता है वो भी पता होना चाहिए। और एक चीज का ध्यान रखिएगा कि इनर एचटीएमएल या इनर टेक्स्ट पे कैसे काम करते हैं वो भी थोड़ा आपको पता होना चाहिए, तब आप लॉजिक को बहुत बेहतरीन लगा पाएंगे। मगर ये क्लियर है कि मैंने यहाँ पे तीन कलर लिए हैं क्योंकि मुझे एक एक कलर के कलर को क्या करना है, चेंज करना है। अब मैं एक यहाँ पे फंक्शन बनाऊंगा। फंक्शन आप नाम कुछ भी दे दीजिए, मैं यहाँ पे ट्रैफिक सिस्टम नाम से क्या कर रहा हूँ, एक फंक्शन बना रहा हूँ। मतलब मैं यहाँ पे traffic light नाम से क्या कर रहा हूँ, एक फंक्शन बना रहा हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी नाम दे दीजिएगा, चलेगा। मैंने एक नाम दिया। अब देखो ये जो traffic light नाम दिया है, आप क्लियर समझिएगा, इस traffic light को क्या करना है, एक एक सेकंड बाद या तीन तीन सेकंड के गैप के बाद कॉल कराना है, या एक एक सेकंड के गैप के बाद कॉल कराना है। वो लॉजिक कैसे लगेगा वो भी मैं प्रोसेस बताऊंगा। आप एक चीज ध्यान रखिए कि हमारा काम एक एक करके चलना चाहिए और मैं पेज हर बार रिलोड नहीं करूंगा। मैं पेज ओपन करते ही मेरा ट्रैफिक लाइट सिस्टम का प्रोग्राम रन होना स्टार्ट हो जाना चाहिए। तो ऐसा फंक्शन जो इसको बार बार कॉल कर सके बैकग्राउंड में, उसके लिए आप लोगों को याद आना चाहिए कि यहां पे हमें सेट इंटरवल का यूज करना पड़ेगा। सेट इंटरवल का काम क्या होता है? सेट इंटरवल का काम होता है कि कुछ इंटरवल बाद इस फंक्शन को दोबारा से मैं कॉल कर पाऊं।
मुझे अपने से जरूरत ना पड़े। मैं एक बार पेज रिफ्रेश करता हूं, चलो मेरा फंक्शन मैं बॉडी के ऑन लोड पे लगा के क्या कर दूंगा, कॉल कर दूंगा, वो मैं वन टाइम का प्रोसेस कर सकता हूं, मगर ऐसा थोड़ी करूंगा कि मैं बार बार रीलोड करूं तब मेरा काम हो। मैं एक बार अगर मैंने फंक्शन को कॉल कर दिया, फिर मैं चाहता हूं कि ये बार बार अपने आप को कैसे कॉल कर सकता है, तो उसके लिए सेट इंटरवल यहां पे आपको देना है फंक्शन का नाम और बताना है कि कितने सेकंड बाद ये अपने आप को दोबारा से कॉल कर लेगा। तो 1000 मिली सेकंड का मतलब होता है कि ये एक सेकंड बाद फिर से दोबारा से अपने आप को क्या करेगा, कॉल करेगा। और इसको आप ट्रैफिक लाइट को कॉल कर दो बॉडी के ऑन लोड पे। चलिए मैंने बॉडी के ऑन लोड पे इसको क्या कर दिया, कॉल कर दिया। ये हमारा फंक्शन। अब देखना है, मैं आपको बताऊं कैसे चल रहा होगा। मैं यहाँ पे एक काम करता हूं, मैं यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेता हूं। एक बार मैं आपको समझाने के लिए मैं यहाँ जाता हूं और यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेता हूं i equal to zero. यहां से देखिएगा, मैंने एक वेरिएबल लिया where i equal to zero कर देते हैं, i equal to zero लिया और मैंने आई को क्या किया, इसके अंदर प्लस प्लस कर दिया। आप नोटिस करिएगा। और मैं कंसोल डॉट लॉग करता हूं, कंसोल डॉट लॉग क्या करूंगा मैं, कंसोल डॉट लॉग में आई को करता हूं। अब आप देखो आई की वैल्यू हर एक सेकंड बाद चेंज होगी। कैसे चेंज होगी? क्योंकि सबसे पहले स्टार्ट होगा आई क्या मिलेगा इसको जीरो, अंदर प्लस प्लस होके वन। सेट इंटरवल जब दोबारा से इस फंक्शन को कॉल करेगा तो आई की वैल्यू उसको वन मिलेगी, फिर वन से वो टू हो जाएगा, फिर कॉल करेगा तो टू मिलेगी। एक एक करके नंबर चेंज हो रहे हैं। क्यों चेंज हो रहे हैं? क्योंकि सेट इंटरवल के थ्रू आपने ट्रैफिक लाइट वाले फंक्शन को बार बार कॉल किया है। अब आप यहां पे जाके क्या करिए, राइट क्लिक करके ओपन इन ब्राउजर करिए, इंस्पेक्ट करके कंसोल में जाके चेक करिए। देखिए ये देखिए, तो क्लियर है। देखिए हर एक सेकंड बाद मेरा नंबर क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो क्लियर है ना। मैं फंक्शन को चेक करना बता रहा था कि फंक्शन आपका बैकग्राउंड में बार बार कैसे कॉल होगा और आप कॉल करने के लिए क्या लॉजिक लगाएंगे। तो सेट इंटरवल का काम होता है किसी भी फंक्शन को पर्टिकुलर टाइम बाद फिर से कॉल कर देना। यहां पे यूजर ना तो क्लिक करने वाला है, यूजर एक बार जरूर इसको ऑन लोड पे कॉल कर देता है। बॉडी का ऑन लोड मतलब बॉडी के जैसे ही लोड होता है पहली बार फंक्शन कॉल हो जाता है, फिर उसके बाद आपकी जरूरत नहीं है, उसके बाद आपको ओपन करने की जरूरत नहीं है। ये बैकग्राउंड में एक एक सेकंड बाद सेट इंटरवल इसको क्या करता रहेगा, कॉल करता रहेगा। तो ये चलिए, ये तो मैंने अभी मैं आपको नॉर्मल लॉजिक बता रहा था कि ये हुआ। और आई का भी यूज है, ऐसा नहीं है कि आई का यूज नहीं है, हम आई का भी यूज करेंगे क्योंकि कलर चेंज कराने के लिए हमने क्या किया, तीन कलर लिए है, रेड येलो ग्रीन। अब रेड जीरो पोजीशन पे है एरे की, येलो अपना वन पोजीशन पे है और ग्रीन अपना टू पोजीशन पे है। अब आपको क्या करना था, आपको यहां से पहले क्या करना है, इसको लेना है यहां से। अब देखिए मैंने क्लास लिया है तो क्लास नेम के थ्रू आप इसको एक्सेस कर लीजिए। वेयर मैं यहाँ पे क्या करता हूं, एल नाम का वेरिएबल बनाता हूं और यहाँ पे लिखता हूं document dot get element element by class name. मैं यहाँ पे क्या लिख देता हूं, क्लास नेम।
ठीक है, एलिमेंट्स आएगा यहाँ पे, देखिएगा यहाँ पे document dot get elements by class name. Class name के थ्रू मुझे एलिमेंट को क्या करना है, एक्सेस करना, और यहाँ पे मैंने लाइट पास कर दिया। एक काम कर रहा हूं मैं कंसोल डॉट लॉग में मैं एक एक करके आप लोगों को चेक कराता जा रहा हूं कि क्या क्या मिल रहा है। कंसोल डॉट लॉग लॉग में एल को मैं चेक करता हूं कि एल अपने को क्या दे रहा है। देखिए राइट क्लिक करके ओपन इन ब्राउजर करते हैं, राइट क्लिक करके कंसोल में भी जाते हैं, चेक करते हैं क्या मिल रहा है। एल में पूरा एरे मिल रहा है। देखिए एरे क्यों मिल रहा है, क्योंकि जब हम किसी को क्लास नेम के थ्रू JavaScript से एक्सेस करते हैं तो वो जहां जहां क्लास नेम बनी होती है उन सबको एक बार में लेके आता है और एक एरे के फॉर्मूले में आपके सामने सेट कर देता है। देखिए यहां पे लिखा हुआ है HTML collection. HTML collection में तीन क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि वो क्लास आपके पूरे पेज में तीन बार यूज हो रही थी। तो जो पहले नंबर की क्लास होगी वो जीरो पोजीशन पे होगी, दूसरे नंबर की वन पोजीशन पे और तीसरे नंबर की टू पोजीशन पे होगी। क्लियर है कि हमने क्लास नेम से इसको क्या किया, एक्सेस किया। मगर पहला लॉजिक क्या है, देखिए पहला लॉजिक है कि आप पहले इन तीनों को ब्लैक करो। आप अब ब्लैक करने के लिए हम क्या करते हैं, पहले एक लूप चलाते हैं और लूप चला के, क्योंकि मुझे पता है ये जो एल है, एल इन तीनों को ले रहा है, पहले को भी ले रहा है, दूसरे को भी और तीसरे को भी। मतलब ये क्या करता है, जहां जहां लाइट क्लास मिलती है उसको एक एरे में कन्वर्ट कर देता है। एरे में कन्वर्ट हो गया, क्लियर है कि हमारा फॉर्मूला क्या हुआ, एरे में कन्वर्ट हो गया। मगर हमें क्या करना है, पहले तीनों को ब्लैक करना है। आप लॉजिक समझिए कि मुझे तीनों को ब्लैक करना है, मगर उसको कलर चेंज करना है जो अभी चल रहा है करंट। जैसे अगर रेड चल रहा है तो रेड हो जाए, बाकी दोनों ब्लैक। तो ये कॉन्सेप्ट के लिए हमें सबसे पहले तीनों को ब्लैक कर देते हैं। मैं तीनों को ब्लैक इसलिए कर रहा हूं कि मैं लॉजिक उसी पे लगाऊंगा जिसको कलर देना है। मुझे बार बार ये सोचना ना पड़े कि पहला ब्लैक हुआ, दूसरा नहीं हुआ, तीसरा हुआ। हम तीनों को पहले ब्लैक ही करते हैं ना, तो एक फोर लूप चला देते हैं। यहाँ पे देखिए for j equal to zero, zero से चला रहा हूं, कहां तक चलाऊंगा, जे लेस देन अपना एल डॉट लेंथ। एल अपना एरे है, एरे कैसे है, क्योंकि क्लियर है कि जितने अपने डिव्स होंगे उतनी एरे के एलिमेंट्स बने होंगे, और जे प्लस प्लस। तो ये लूप कितनी बार चलेगा, ये लूप चलेगा तीन बार। तीन बार क्लियर है चलेगा। क्यों चलेगा, क्योंकि ये जो कलेक्शन बना के बैठा था एचटीएमएल कलेक्शन, ये तीन एरे का कलेक्शन बना के बैठा था। यहाँ पे थ्री एलिमेंट्स आए थे, अगर वो थ्री आए थे तो लेंथ अपना क्या कितना निकल के आएगा, थ्री निकल के आएगा। और लेस देन थ्री का मतलब हम जीरो से चला रहे हैं तो जीरो वन टू, दो बार तो जीरो पे भी चलेगा, वन पे भी चलेगा और टू पे भी चलेगा, तीन बार अपना लूप चलने वाला है। और हम क्या करते हैं, ये जो हमारा एरे है एल, एल के ऊपर ही अपने को काम करना है। एल, एल में हमने पास कर दिया जे। अब जे क्या कर रहा है, जे अपने को जीरो भी दे रहा है, जे अपने को वन भी दे रहा है और जे अपने को टू भी दे रहा है। तो देखो जे की जीरो पोजीशन पे ये वाली डिव टारगेट होगी, जे की वन पोजीशन पे ये वाली डिव टारगेट होगी और जे की टू पोजीशन पे ये वाली डिव टारगेट होगी, क्योंकि हमने तीनों को टारगेट कर दिया। और टारगेट करके क्या करना है, डॉट स्टाइल, ठीक है, और डॉट बैकग्राउंड, स्टाइल करके बैकग्राउंड उसका क्या कर देना, अपना ब्लैक कर देना। मैं देखो यहाँ पे जाके क्या कर रहा हूँ, ब्लैक लिख रहा हूँ एक बार, ब्लैक मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, पास कर दिया। और मैं जाके यहाँ पे क्या करता हूँ, चेक करता हूँ। देखिए राइट क्लिक करके, या आप यहाँ पे जाइए और यहाँ पे रिफ्रेश करिए। रिफ्रेश करने के बाद आप एलिमेंट्स में चले जाइए, देखिए एलिमेंट्स में जाके यहाँ पे जाते हैं। अब देखिए तीनों ब्लैक हो रहे हैं ना, आप देखिए आपके सामने मैं यही दिखाना चाह रहा था कि ये तीनों अपने सामने क्या है, ब्लैक है। देखिए मैं रिफ्रेश करता हूं, रिफ्रेश करते ही ये तीनों ब्लैक, तीनों ब्लैक हुए कैसे, इस लूप के वजह से, क्योंकि लूप ने पहले बोला कि मैं तीनों को ब्लैक कर देता हूं। अब आपके माइंड में आएगा कि अगर आपने तीनों को ब्लैक कर दिया तो पहले वाले को रेड कैसे करोगे। तो पहले वाले को रेड करने के लिए हमने यहाँ पे ऊपर आई ले रखा है जीरो से, देखो ध्यान से देखो, आई कहां से ले रखा है, जीरो से। ये तीनों को ब्लैक कर चुका है, मगर मैं नीचे बोलता हूं कि नीचे एक काम करो आप, एल ऑफ आई, आई शुरू में क्या है आप ध्यान से देखिएगा जीरो, एल ऑफ आई मतलब एल का जो पूरा हमारा लाइट का जो एरे है उसका जीरो इंडेक्स पे आप एक काम करो, स्टाइल डॉट बैकग्राउंड, स्टाइल के बैकग्राउंड को यूज करो, बैकग्राउंड को यूज करके आपने जो ये कलर एरे बनाया है, ठीक है, हमने ये जो कलर एरे बनाया है, कलर एरे के अंदर से आप आई को एक्सेस कर लो। आई क्या है, जीरो है, और जीरो पे कौन सा कलर पड़ा है, रेड पड़ा है, और जीरो पे डिव भी कौन सी पड़ी है, पहली वाली डिव पड़ी है। तो आप इसको क्लियर समझिए कि एल अपना पूरा एक एरे है, एरे मतलब तीनों डिव्स का एक एरे है, और तीनों डिव्स के अंदर ये जो पहली डिव है, ये पहली डिव किस पोजीशन पे होगी, जीरो पोजीशन पे, और आई भी अपने को क्या कर रहा है, शुरू में जीरो दे रहा है, और उसके स्टाइल के बैकग्राउंड में सी सी एरे, सी एरे अपना क्या है, कलर का एरे है, और वहां पे आई। तो ये क्या करेगा, ये देखो फोर लूप ने तीनों को ब्लैक किया, उसका काम है तीनों लाइट्स को क्या करना, ब्लैक करना। मगर L of I dot style dot background ने क्या कहा कि जो जीरो पोजीशन का आई है या जो जीरो पोजीशन का एल है उसके बैकग्राउंड को हम क्या कर देंगे, रेड कर देंगे। आप देखिए यहां पे रिफ्रेश करते हैं, अब आप कॉन्सेप्ट देखिए, ये रेड हुआ, फिर येलो हुआ, फिर ग्रीन हुआ, मगर अब कुछ नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ, क्योंकि यहां पे तो आई बढ़ता जा रहा है। अब आप अगर इंस्पेक्ट करके या राइट क्लिक करके मैं ओपन इन ब्राउजर करूंगा, यहाँ पे रेड हुआ, ग्रीन हुआ, येलो हुआ, आई बढ़ता जा रहा है। अब देखो आई बढ़ने के बाद फिर उसको मिलता नहीं है, क्योंकि आई तो फोर भी हो गया होगा, और यहाँ पे एरे में टोटल कितने एलिमेंट है, तीन एलिमेंट है, और हमारी डिब्बी कितनी है, तीन है। तो जीरो, वन और टू, ये तो तीन एक्सेस को वो एक्सेस कर सकता है। इसके बाद अगर कोई भी नंबर आई का बढ़ा हुआ मिला या बढ़ा हुआ मिला तो वो उसको एक्सेस नहीं कर पाएगा, क्योंकि हमारी डिव भी कितनी है, तीन है। ये एरे की जीरो पोजीशन पे है, ये एरे की वन पोजीशन पे, ये एरे की टू पोजीशन पे है। मगर आई को आपने क्या किया, जीरो से स्टार्ट किया और प्लस प्लस करते गए, तो सेट इंटरवल बार बार उसको कॉल कर रहा है, वो अपने आप को बार बार प्लस कर रहा है। तो हम एक ऐसा लॉजिक लगाएं और हम लॉजिक में ये बोले कि जब हमारा, देखिए जब हमारा आई, यहां पे देखिए इफ आई अगर लेस देन है, किससे लेस देन है मैं आपको फिर बता रहा हूं, ये जो है अपना लेस देन है एल डॉट लेंथ, ठीक है, एल डॉट लेंथ से क्या है, लेस देन है, तो हमारा आई यहां पे क्या होना चाहिए, प्लस प्लस होना चाहिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आई हमारा क्या होना चाहिए, प्लस प्लस होना चाहिए, और एल्स में हम जाके यहाँ पे क्या करेंगे, आई को दोबारा से जीरो कर देंगे। मगर अभी भी एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या है देखिएगा, मैं आपको बताता हूं, क्योंकि आई सबसे पहले जीरो आया, ठीक है, जीरो पे ये पूरा प्रोसेस चला, जीरो पे हमारा रेड भी हो गया, और रेड होके आई लेस देन लेंथ, ठीक है, कंडीशन ट्रू है क्योंकि लेंथ हमारी तीन है और आई हमारा जीरो, इसको प्लस प्लस करके क्या कर देगा, वन कर देगा।
दोबारा से प्रोसेस चला, दोबारा से प्रोसेस में ये फिर तीनों को ब्लैक कर चुका है, मगर आई के वन पोजीशन पे, वन पोजीशन का मतलब है आप सेकंड लाइट को मानिएगा, सेकंड लाइट का बैकग्राउंड वो क्या करने वाला है, येलो, क्योंकि यहां पे भी तो वन ही आएगा ना, यहाँ पे वन, तो वन पोजीशन पे येलो है, ठीक है, ये भी सही चल गया। फिर तीसरी बार, और ये प्लस प्लस होके क्या हो गया, टू हो गया। अब प्लस प्लस होके टू होने के बाद का क्या प्रोसेस हुआ देखिए, उसके बाद के प्रोसेस में ये फिर गया ऊपर की साइड, फिर जाने के बाद इसने क्या किया, तीनों को ब्लैक किया, मगर ये टू पोजीशन वाले को इसने क्या कर दिया, एक बार के लिए ग्रीन कर दिया। मगर ये टू पोजीशन पे भी तो कंडीशन ट्रू है, अगर ये टू पोजीशन पे कंडीशन ट्रू है तो इसको कैसे रोकेंगे आप बताओ, क्योंकि टू पोजीशन पे कंडीशन ट्रू है तो ये प्लस प्लस करके ये क्या कर रहा होगा, थ्री कर रहा होगा, और थ्री करने के बाद फिर से ये अंदर की साइड जाएगा, और एरे की थ्री पोजीशन पे तो कोई डेटा ही नहीं पड़ा है, आप देखो ना यहां पड़ा है ना यहां पे डिव है थ्री पोजीशन की। तो हम यहां पे क्या करते हैं, एक कंडीशन लगाते हैं, इफ अगर हमारा आई, देखिए मैं यहीं पे लगा रहा हूं, अगर हमारा आई क्या हो चुका है, थ्री हो चुका है, तो वो आई को वापस से क्या कर दे, जीरो कर दे। अगर हमारा आई थ्री हो गया तो वो वापस से आई को क्या कर दे, जीरो कर दे। तो अब हमारा लाइटिंग को चेंज करने वाला सिस्टम तो बन गया। देखो पहला आया एक सेकंड, एक सेकंड बाद येलो, फिर एक सेकंड बाद ग्रीन, फिर रेड, फिर येलो, फिर ग्रीन। ये सिस्टम हमने बना दिया। इस सिस्टम को बनाने के लिए मैंने क्या किया, मेन है सेट इंटरवल। सेट इंटरवल के थ्रू आपका फंक्शन बैकग्राउंड में कॉल होता है। बैकग्राउंड में कॉल होने के बाद वो आई के पूरे लॉजिक पे अपने को चलाता है, और आई हमारा स्टार्टिंग में क्या है, जीरो है, मगर अंदर हम उसको प्लस प्लस करते हैं, मगर रिक्वायरमेंट के हिसाब से, रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम उसको क्या करते हैं, प्लस प्लस करते हैं, और रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो प्लस प्लस हो भी जाता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि रिक्वायरमेंट ऐसी है कि वो प्लस प्लस करना ही करना और हो भी रहा है। अब आते हैं यहाँ पे लॉजिक कि हम टाइमर को कैसे लगाएंगे। टाइमर को लगाने का मतलब जो हमारा नंबर है वो भी तो चेंज होना चाहिए, उसके लिए थोड़ा लॉजिक बढ़ेगा। देखिए पहले इस कॉन्सेप्ट को बहुत क्लीन समझिएगा कि इस कॉन्सेप्ट में मैंने क्या क्या लॉजिक लगाया, क्या क्या पैटर्न्स को फॉलो किया, कैसे सोचा है, और ये document dot get elements by class name के थ्रू कैसे टारगेट किया है, फोर लूप का क्या लॉजिक है, तीनों को खाली करा के हमने ब्लैक क्यों किया, फिर हमने उसी इंडेक्स को टारगेट किया जिसको हमने कलर करना था, और कलर्स को हमने एरे के अंदर रख रखा है, और एरे के अंदर से उस इंडेक्स को उठा के कलर हम क्या कर रहे हैं, इंप्लीमेंट कर रहे हैं। मगर अब आप यहाँ पे देखिएगा, मैं चाहता हूं कि यहाँ पे मेरा क्या है, वन टू थ्री, तीन बार पहले यहाँ पे नंबर आए, तीन नंबर के बाद वो येलो पे चला जाए। अब आप नोटिस करना यहां तक का प्रोसेस क्या है, यहां तक का प्रोसेस है केवल कलर को चेंज करने का। अब हमारा प्रोसेस है कि हम टाइमर या नंबर या काउंटर को कैसे इंप्लीमेंट करेंगे। तो काउंटर के लिए मैं अलग से यहाँ पे एक वेरिएबल ले रहा हूं, ध्यान से देखिएगा, मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल ले लिया n इक्वल टू वन, क्योंकि मैं काउंटर कहां से स्टार्ट करना चाहता हूं, वन से स्टार्ट करना चाहता हूं। क्लियर है? चलिए, ये जो i plus plus है ना, इसको प्लस प्लस नहीं होने दूंगा मैं, तीन बार से पहले इसको प्लस प्लस नहीं होने दूंगा, क्योंकि i की पहली जीरो पोजीशन पे अपने को काउंटर तीन बार चलाना है, एक दो तीन। फिर i अगर वन हो गया तो i की वन पोजीशन पे काउंटर तीन बार चलाना है, one two three. One position का मतलब है येलो, जीरो पोजीशन का मतलब है रेड, और टू पोजीशन का मतलब है अपना ग्रीन। अब तीन ही पोजीशन है ना, आप इस डिव को क्लियर समझिए कि ये जीरो पोजीशन, ये वन और ये टू। ये जो document dot get element by class name क्या करता है, पूरे तीनों एलिमेंट्स को एरे में जनरेट कर देता है। क्योंकि मैं या तो आईडी देके काम कर लेता, मगर आईडी देके काम करेंगे तो हमें थोड़ा कॉन्सेप्ट और बढ़ाना पड़ जाएगा और if else ज्यादा लगाना पड़ जाएगा। हम क्लास के नेम के थ्रू थोड़ा सा लॉजिक क्या कर रहे हैं, कम कर रहे हैं। क्लास के नेम के थ्रू तीनों एलिमेंट्स को साथ में टारगेट कर रहे हैं और काम करना स्टार्ट कर रहे हैं। अब देखिए लॉजिक क्या है, मैं यहां पे जाऊंगा, आप यहां पे देखिएगा, लॉजिक यहां लगा रहा हूं, आप ध्यान से देखिएगा लॉजिक क्या लगा रहा हूं मैं, मैं यहां पे लगा रहा हूं इफ, देखिएगा ध्यान से, इफ अगर एन, ठीक है, एन हमारा क्या है, आप ध्यान से देखिएगा, एन हमारा लेस देन है, लेस देन इक्वल टू है थ्री, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हमारा एन क्या है, लेस देन इक्वल टू थ्री है, तो हम क्या करेंगे, यहां पे एन को करेंगे प्लस प्लस, कोई दिक्कत नहीं है वो भी। और यहां पे हम आई को प्लस प्लस नहीं कर रहे हैं, हम क्या कह रहे हैं कि हमारा एन भी क्या है, एन स्टार्ट वन से हो रहा है, ठीक है, वन से स्टार्ट हो गए, और I start किससे हो रहा है, जीरो से, तो जीरो पे ये कंडीशन ट्रू है, वन पे ये भी कंडीशन ट्रू है, तो एन को प्लस प्लस करके वो क्या कर देगा, टू कर देगा, फिर टू से थ्री कर देगा और थ्री से फोर कर देगा, मतलब ऐसे करता रहेगा, वन टू थ्री ये कर देगा। करने के बाद का प्रोसेस क्या है मैं आपको बताता हूं। करने के बाद का प्रोसेस ये है, ये कंडीशन हट जाएगी। इसको तो मैंने केवल टाइमर को लॉजिक नहीं देके केवल कलर के लॉजिक के लिए इसको लगाया था, ये मैं हटा रहा हूं। यहाँ पे मैं सारा का सारा इस इफ के अंदर ही मैनेज करूंगा। कैसे मैनेज करूंगा वो मैं बताता हूं। हमने i equal to क्या किया, जीरो लिया और n equal to one लिया। बहुत क्लियर है कॉन्सेप्ट कि जीरो और वन ले लिया, क्योंकि हमारा काउंटर वन से स्टार्ट होगा और हमारा एरे का इंडेक्स कहां से स्टार्ट होता है, जीरो से। तो जीरो से क्यों चलाया, क्योंकि जीरो रेड ये है और येलो ग्रीन, ये तीनों क्या है, तीन पोजीशन पे है। अब मैं यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट लगाऊंगा, मुझे यूज करना पड़ेगा inner HTML। Inner HTML आपको पता है क्या करता है, इनर HTML के थ्रू आप उसके अंदर कोई डेटा डिव में स्टोर करा सकते हैं। तो मैंने बोला मैं यहाँ पे करूंगा, देखो पहले एक काम करूंगा, एल डॉट जे, मतलब एल के अंदर के जे का इनर HTML। Inner HTML में आप क्लियर समझिएगा कि डिव के अंदर का HTML पहले हमें क्या करना है, खाली करना है। मैं चाहता हूं कि पहले ये जो तीनों बॉक्स है, इन तीनों बॉक्स के अंदर का HTML क्या हो जाए, खाली हो जाए। अगर कुछ रखा हुआ है तो पहले खाली, पहले हमें खाली करना है, पहले हमें ब्लैक करना है, वो मैंने कर दिया। अब हमें भरना है, क्योंकि भरना भी तो पड़ेगा। खाली तो मैंने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, मगर अभी हमें भरना भी है। अब भरने वाला काम कहाँ करना है, क्योंकि हमें भरना है और भर के क्या करना है, लॉजिक्स को लगाना भी है। तो भरने वाले काम के लिए आप सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझिएगा कि भरने वाला काम करेंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे करेंगे। कैसे करेंगे, देखिए बहुत सिंपल है, यही है ना। देखो एल ऑफ जो जे है उसकी जगह हम क्या करेंगे, यहाँ पे पास कर देंगे आई, ठीक है। आई को पास करते हैं, क्यों पास करते हैं, क्योंकि आई सबसे पहले क्या है, जीरो है, और जीरो पोजीशन पे हमारी पहली लाइट है, ठीक है, लाइट पे, और उसके इनर HTML के ऊपर हम क्या करेंगे, एन को स्टोर कर देंगे। कोई दिक्कत नहीं है, एन हमारा क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। मगर अभी भी प्रॉब्लम है, क्योंकि देखिए हमने आई को प्लस प्लस तो किया नहीं है, क्योंकि आई जीरो है, तो ये पहली बार के लॉजिक के हिसाब से तो चलेगा। देखो वन आया, फिर टू आया, फिर थ्री आया, फिर उसके बाद रेड भी नहीं चला, उसके बाद हमारा नंबर भी नहीं चला। नहीं चलना था क्योंकि हमने आई को बदला ही नहीं, आई तो अभी तक हमारा क्या है, जीरो है, तो जीरो पोजीशन पे ये लॉजिक तो काम कर रहा है।
मगर हमें लॉजिक को हल्का सा चेंज करना पड़ेगा। थोड़ा मैं डिजाइन कर देता हूं। चलिए पहले यहाँ पे टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर देता हूं, सेंटर हो गया। चलिए यहाँ पे टेक्स्ट देख लेते हैं, सेंटर हो गया। फॉन्ट साइज थोड़ा बड़ा करके मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, तीस पिक्सल या चालीस पिक्सल कर रहा हूँ। लाइन हाइट इसकी थोड़ी सी बड़ी करके इसको बीच में ले आते हैं, जितनी हाइट हो उतनी लाइन हाइट दे दीजिए। और फॉन्ट फैमिली हम यहाँ पे सैंस सेरिफ यूज कर लेते हैं। चलिए थोड़ा सा फॉन्ट फैमिली भी क्या होगी, सही दिखने लग जाएगी। और यहाँ पे देख लेते हैं कि कैसा आ रहा है। देखिए ये देखिए ऐसा आ रहा है वन टू थ्री। मगर उसके बाद का लॉजिक क्यों नहीं काम किया, क्योंकि हमने यहाँ पे लॉजिक लगाया नहीं ना, हमने केवल आई को पकड़ रखा है जीरो पे, और जीरो पे ये चल गया और चलने के बाद ये अंदर वाला हो गया। हमें यहां पे लॉजिक लगाना है कि अगर n, मैं यहां पे लॉजिक लगाता हूं, इफ अगर n double equal to four हो चुका है, फोर होने का मतलब वो वन था, वो टू था, वो थ्री था, फोर होने के बाद फोर वाला वैसे भी नंबर दिखाना नहीं है, नंबर तो वो अपने को क्या कर रहा है, थ्री तक ही दिखा रहा है। फोर होने के बाद हमें पहला काम क्या करना है, हमें पहला काम करना है कि आई को कर देना प्लस प्लस। चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आई को प्लस प्लस कर देना, आई को प्लस प्लस करके हम क्या कर रहे हैं, जीरो से वन कर रहे हैं, और एन को वापस से वन कर देना है, एन को वापस से क्या कर देना, वन कर देना है। अब हम लॉजिक देखते हैं, देखिए मैं यहां पे जाके रिफ्रेश कर रहा हूं, वन टू थ्री, उसके बाद येलो वाले पे आया वन टू थ्री, ठीक है, फिर उसके बाद ग्रीन वाले पे आया वन टू और थ्री, ठीक है। अब यहां पे फिर रुक गया। रुकने का प्रोसेस क्या है, रुकने का प्रोसेस ये है कि आई प्लस प्लस हो तो गया, जीरो से वन हो गया, वन से टू भी हो गया, मगर आई वापिस से जीरो नहीं हुआ ना, तो वापिस से जीरो भी तो करना पड़ेगा। हमें एक प्रोसेस पे ये भी तो देखना है कि टोटल बॉक्सेस कितने, तीन है, ये जीरो है, ये वन है, ये टू है। तो जीरो पे चलो उसने रेड दिखाया, वन पे उसने येलो दिखाया, टू पे उसने ग्रीन दिखाया, मगर यहां पे आपने रेंज थोड़ी रोकी कि वो कब रुकेगा। रुकने वाली रेंज भी तो चाहिए कि वो कब रुकेगा। तो रोकने के लिए हम यहां पे क्या करते हैं, एक और इफ कंडीशन इसके अंदर लगाते हैं। इफ अगर आई की वैल्यू डबल इक्वल टू थ्री हो चुकी है, क्योंकि थ्री होने के बाद हमें आई को दोबारा से क्या कर देना है, जीरो कर देना है बस। हाँ, जैसे ही आई की वैल्यू जीरो थी, ठीक है, पहला डेटा आया, वन पे दूसरा डेटा, टू पे तीसरा डेटा, मगर थ्री होने के बाद थ्री को भेजना ही नहीं है अपने को डिव के पास। थ्री होने के बाद मैंने बोला चलो, जैसे मैंने एन को फोर पे चेक करके उसको एन को वन कर दिया, और ऐसे ही मैंने आई को चेक किया कि अगर आई अपना थ्री हो चुका है तो आई अपना क्या हो जाए, जीरो हो जाए। और यहाँ पे आप जाके देखिए अपना ट्रैफिक लाइट सिस्टम एकदम परफेक्ट काम करेगा, वन टू थ्री, फिर यहाँ पे वन टू थ्री, और फिर यहाँ पे वन टू थ्री, एक बार देखिएगा वन टू थ्री, और फिर अपना रेड पे जाएगा, देखिए वन टू थ्री। और इस लॉजिक से हमने ट्रैफिक लाइट सिस्टम को बनाया। एक एक कॉन्सेप्ट को आप बहुत क्लियर और बारीकी से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने क्या लॉजिक हैंडल किया। मैंने पूरे लॉजिक्स को एकदम क्लीन रखा, क्योंकि हमने क्या किया, इनर एचटीएमएल को खाली कर दिया, बैकग्राउंड को ब्लैक कर दिया। पहले तो तीनों पे यही काम किया, फिर हमने उसके कलर को चेंज किया जिस पे अपने को कलर का लॉजिक लगाना था, फिर हमें काउंटर चलाना था। अब देखिए काउंटर चलाने में हुआ क्या, देखो मैं आपको बताता हूं, आप पूरा प्रोसेस देखना। सेट इंटरवल ने इसको एक सेकंड बाद कॉल किया, तो पहली बार यहाँ पे रेड लाइट जल चुकी है। क्यों जल चुकी है? क्योंकि हमारा ये लॉजिक तो काम कर गया होगा। एक सेकंड बाद ये कॉल हुआ, एक सेकंड बाद कॉल होने में आप नोटिस करना, आई हमारा पहले जीरो था, एन हमारा पहले वन था। एक सेकंड बाद कॉल होने में यहां पे तो कुछ चेंज नहीं हुआ, यहां पे आई अभी भी जीरो है क्योंकि आई को वन होने में ये तीन चक्कर एन के मारने पड़ेंगे। एन के तीन चक्कर मारने का मतलब है N one two three, three times चलने के बाद फिर वो आई क्या करेगा, प्लस प्लस करेगा। तो थ्री टाइम्स चलने का मतलब है पहले हमारा काउंटर का नंबर वन आया रेड में, फिर टू आया, फिर थ्री आया। थ्री आने के बाद के प्रोसेस में ये गया यहां पे, क्योंकि फोर हो चुका है एन, और फोर होने के बाद मैंने बोला आई को आप प्लस प्लस कर दो। क्यों प्लस प्लस कर दो? क्योंकि जीरो पोजीशन पे आप तीन दिखा चुके हो, वन टू थ्री नंबर दिखा चुके हो। अब आप प्लस प्लस करके इसको वन कर दो, इसने वन कर दिया। वन करने के बाद मैंने बोला एन भी तो वन करो, क्योंकि हमारा येलो का काउंटर भी तो वन से स्टार्ट होना चाहिए, ठीक है। और ये कंडीशन तो मैच नहीं करेगी क्योंकि ये प्लस प्लस होके वन होगा। अब सेंट इंटरवल जब चौथी बार अपने आप को चलाएगा, देखना ध्यान से, जब चौथी बार चलाएगा तो एन उसको क्या मिलने वाला है, वन मिलने वाला है, और आई भी क्या मिलने वाला है, वन मिलने वाला है। अब आई अगर वन मिलता है तो वन पोजीशन पे ये डिव पड़ी है, देखिए, तो वन पोजीशन पे ये डिव पड़ी है, ठीक है, और वन पोजीशन पे कलर कौन सा पड़ा है, येलो पड़ा है, तो ये पोजीशन पे क्या करेगा, कलर को चेंज कर देगा। अब यहां पे भी तो मैंने बोला कि वन पोजीशन पे इनर एचटीएमएल में आप एन को लेके आओ, तो वो पहले वन को लेके आता है, फिर सेट इंटरवल दोबारा से कॉल करता है, तो आई नहीं बदल रहा, एन तो बदल गया ना, एन वन से क्या हो गया, टू हो गया, तो इनर एचटीएमएल टू को ले आता है, फिर इनर एचटीएमएल में थ्री आ जाता है। फिर उसके बाद क्योंकि अब एन हमारा क्या हो गया, फोर हो चुका होगा, क्योंकि तीन बार चलने के बाद हमने यहाँ पे अगर प्लस प्लस कराया तो ये फोर कर चुका होगा। अगर ये फोर कर चुका है, क्लियर लॉजिक देखिएगा, अगर ये फोर कर चुका है तो फोर पे फिर से आई प्लस प्लस होगा, और आई प्लस प्लस होके जीरो से तो वन हो चुका था, अब वन से वो क्या हो चुका है, टू हो चुका है। और टू होने के बाद यहाँ पे एन का काउंटर फिर से हमने कहां से स्टार्ट कर दिया, वन से स्टार्ट कर दिया। टू होने के बाद फिर से वो सेट इंटरवल उसको कॉल करेगा फंक्शन को। फंक्शन कॉल करने के बाद एल के टू पोजीशन पे कौन सा डेटा पड़ा है, एल के टू पोजीशन पे पहले देखते हैं, एल के टू पोजीशन पे ये डिव है, और कलर के टू पोजीशन पे कौन सा है, कलर के टू पोजीशन पे ग्रीन है, तो ये वाली डिव क्या हो जाएगी, ग्रीन हो जाएगी। और बाकी दोनों ब्लैक कैसे हो रहे हैं, क्योंकि हमने फोर लूप चला के इसको पहले ब्लैक कर रखा है। और वापिस से क्या होगा, एन हमारा वन आएगा दूसरी पोजीशन पे, फिर एन हमारा टू आएगा, फिर थ्री आएगा, फिर जैसे ही एन फोर होगा तो फोर होने के बाद चलो आई को हमने प्लस प्लस कराया, आई प्लस प्लस होके क्या हो गया होगा, आप देखो आई प्लस प्लस होके यहाँ पे हो गया होगा थ्री। चलो मगर थ्री पोजीशन की कोई डिव नहीं है, तो मैंने यहाँ पे चेक किया, अगर I three हो चुका है तो आप एक काम करो, आप थ्री मत लेके जाओ, आई को दोबारा से क्या कर दो, जीरो कर दो, तो वो सिलसिला फिर से जीरो से स्टार्ट हो जाता है। फिर जीरो वन टू थ्री वाले प्रोसेस पे क्या होता है, आपका काउंटर, आपका नंबर काम करने लग जाता है। इस प्रोसेस से आप ट्रैफिक सिग्नल लाइट को विथ टाइमर के थ्रू बना सकते हैं। मगर कुछ लॉजिक्स है, कुछ कॉन्सेप्ट है, उसको ध्यान में रख के अगर आप लॉजिक्स को इंप्लीमेंट करते हैं तो आपको चीजें एकदम क्लिक करेंगे ही करेंगी। और आपके सामने देखिए पूरा का पूरा डिजाइन बन के तैयार है। कलर एक काम करता हूं, व्हाइट कर देता हूं इसका कलर, मैं यहां से क्या कर देता हूं, व्हाइट कर देता हूं, जिससे आपके सामने ये क्या होगा, दिखने लग जाएगा। देखिए।
व्हाइट कलर पे आपको लॉजिक क्या होगा दिखने लग जाएगा। देखिए वन टू थ्री, और यहाँ पे भी क्या है वन टू थ्री, और आपके सामने बन के क्या हो चुका है, तैयार हो चुका है। तो ये ध्यान रखिएगा कि सारे सिस्टम में सेट इंटरवल का बहुत रोल है, पूरे प्रोग्राम में सेट इंटरवल का बहुत रोल है, क्योंकि सेट इंटरवल उसको 1000 मिली सेकेंड के बाद कॉल करता है। पूरे सिस्टम में आई का बहुत रोल है, क्योंकि आई जीरो है तो आई जीरो मतलब मैं समझता हूं कि ये पोजीशन है, फिर आई वन है तो वन मतलब ये पोजीशन है, और टू मतलब ये पोजीशन है। और ये अपने को क्या देता है, document dot get element by class name से जब भी आप किसी को एक्सेस करते हैं तो जितनी भी क्लास होती है उन तीनों को, मतलब तीन है डिव तो हमारी तीनों को एरे में बना देता है। जीरो इंडेक्स पे पहली डिव होगी, वन इंडेक्स पे दूसरी डिव और टू इंडेक्स पे अपनी दूसरी डिव होगी। और फिर हम ये फोर लूप चला के पहले उसके इनर एचटीएमएल को खाली करते हैं और उसके बैकग्राउंड को ब्लैक करते हैं तीनों को। फिर हम लॉजिक लगाते हैं कि कौन से इंडेक्स पे अपने को कलर सेट करना है वो सेट कर देते हैं, और फिर हम काउंटर का लॉजिक अंदर की साइड क्या करते हैं, इंप्लीमेंट करते हैं। तो अभी के पार्ट में क्लियर हो गया होगा कि हम ट्रैफिक सिग्नल लाइट को बनाएंगे कैसे, प्रोसेस को समझते हुए, प्रोसेस को क्लियर करते हुए, और आप नंबर को कैसे मैनेज करेंगे, ये सारे प्रोसेस को मैंने आपके सामने क्लियर किया। Thank you so much guys.